हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है अमित कुमार और मैं आपके लिए लेके आया हूं आज नंबर सीरीज। नंबर सीरीज का आज का टॉपिक जो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, सो वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस प्यारे से सेशन को। आज के इस प्यारे से सेशन का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन करने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि जो नंबर सीरीज है आपकी, जो आपकी नंबर सीरीज है, ये मेनली टू टाइप्स की होती है। एक में आएगी आपको मिसिंग सीरीज और एक आपकी होती है रॉन्ग सीरीज। तो अभी जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है मिसिंग सीरीज। तो मिसिंग सीरीज का आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। जल्दी से सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना कि इसका सही आंसर क्या आएगा। <clears throat> सीरीज आपके सामने गिवन है, देखिए जरा, टू के बाद थ्री आ रहा है, six, eighteen and one zero eight. Next आपसे पूछ रहा है कि आएगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है, सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है कि इस, इसका चार ऑप्शन में से कौन सा एक ऑप्शन सही है। चलिए देखते हैं। Two into three equal to six, मतलब कि फर्स्ट टू डिजिट या नंबर कह लो उनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्ड डिजिट आ रहा है। सेम आगे करेंगे, three into six equal to eighteen, six into eighteen करेंगे तो आपके पास आएगा वन जीरो एट। उसी तरह eighteen into one zero eight, eighteen into one zero eight करेंगे तो आपके पास आएगा नाइनटीन डबल फोर, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही रहेगा। फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल रहेगा, सही रहेगा वन नाइन डबल फोर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। सीरीज है one four three six five eight seven ten nine, फिर आगे क्वेश्चन मार्क है, आपको बताना है क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा सभी को बताना है कि इसका सही आंसर क्या है गिवन चार ऑप्शन में से। चलिए देखते हैं। <clears throat> वन के बाद थ्री है, थ्री के बाद फाइव आ रहा है, फाइव के बाद सेवन है, सेवन के बाद नाइन आ रहा है। उसी तरह फोर के बाद यहां देखोगे आप प्लस टू हो रहा है, सिक्स के बाद एट है, प्लस टू हुआ यहां भी, एट के बाद टेन आ रहा है, प्लस टू, तो आगे भी आपका प्लस टू होगा, यानी कि ट्वेल्व आएगा क्वेश्चन मार्क की जगह। क्वेश्चन मार्क की जगह ट्वेल्व आएगा, यानी कि second option, sorry third option इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए next question, question number third आपके सामने ये रहा। सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है कि इसका सही आंसर क्या है।
चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या आएगा। सीरीज है 1, 8, 27, 64 एंड 105। आपको क्वेश्चन मार्क की जगह बताना है क्या आएगा। देखिए 1 को लिख सकते हैं 1 का क्यूब, 1 का क्यूब 1 आएगा। उसके बाद 2 का क्यूब हो रहा है, 2 का क्यूब यानी कि 8 आएगा। 3 का क्यूब करेंगे तो आपके पास आएगा 27। उसी तरह 4 का क्यूब करना है आपको, 4 का क्यूब आएगा 64, 5 का क्यूब करेंगे तो आएगा आपके पास 102, सॉरी 125, एंड 6 का क्यूब करेंगे तो आपके पास आएगा 216। 216 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है, यानी कि आपका option number C, option number C इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। चलिए next question, question number fourth. Question number 4 आपके सामने ये रहा। आपको बताना है जल्दी से कि क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। सभी लोगों ने ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि गिवन 4 ऑप्शन में से कौन सा इसका सही है। चलिए चल देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। गैप पर देखेंगे सबसे पहले 80 में से 16 माइनस हुए, 16 माइनस हुए आपके पास 64 आ रहा है। 64 में से 16 माइनस करेंगे 48 आएगा। 48 में से 16 माइनस करोगे तो आपके पास आएगा 32, एंड 32 में से 16 माइनस करेंगे तो 16, और 16 में से जब 16 माइनस करेंगे तो आपके पास रिजल्ट निकल कर आएगा 0, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए next question, question number 5। Question number 5 आपके सामने ये रहा। सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है कमेंट बॉक्स में कि इसका सही आंसर क्या है। सीरीज आपकी है 3, 8, 13, 24, 41। क्वेश्चन मार्क की जगह बताना है आप लोगों ने क्या आएगा। चलिए देखते हैं सीरीज में क्या हो रहा है। देखिए यहाँ पर फर्स्ट 2 डिजिट को प्लस करेंगे, फर्स्ट 2 डिजिट को प्लस किया 11 आ रहा है, 11 में 2 प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा 13। सेम लॉजिक आपने आगे लगाना है। जब 8 और 13 दोनों को प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा 21। 21 में 3 प्लस करने पर आपको मिल रहा है 24। सेम लॉजिक आपने आगे लगाना है।
थर्टीन में ट्वेंटी फोर प्लस करने हैं, थर्टीन में ट्वेंटी फोर प्लस करेंगे आपके पास आएगा थर्टी सेवन एंड थर्टी सेवन में फोर प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा फोर्टी वन। इसी तरह आगे लगाना है आपने लॉजिक, ट्वेंटी फोर में फोर्टी वन प्लस करनी है तो आपके पास आएगा सिक्सटी फाइव एंड सिक्सटी फाइव में आप लोगों ने प्लस फाइव करने हैं तो आपके पास रिजल्ट निकल कर आएगा सेवेंटी, यानी कि option number C, option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन मार्क की जगह आपका आएगा सेवेंटी, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर सेवेंटी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने ये रहा, zero five twenty two fifty seven question mark and two zero five. आप लोगों को जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि गिवन चार ऑप्शन में से इसका सही आंसर क्या रहेगा। फर्स्ट ऑप्शन आपका है वन नाइन एट, सेकंड ऑप्शन है आपका वन वन सिक्स, थर्ड ऑप्शन है आपका वन सेवन टू और लास्ट ऑप्शन है आपका नाइन्टी टू। चलिए देखते हैं इसमें क्या लॉजिक लगेगा। देखिए वन का अगर क्यूब करेंगे उसमें से वन माइनस करेंगे तो आपके पास ये जीरो आएगा, ठीक है। सेम आगे करेंगे आप, टू का क्यूब माइनस टू, टू का क्यूब एट, एट में से टू माइनस करेंगे, सॉरी यहाँ पर आपने ना थ्री माइनस करने हैं, ठीक है, थ्री माइनस करने हैं, आपके पास आएगा फाइव। सेम लॉजिक आपने आगे लगाना है, तीन का क्यूब सत्ताईस, सत्ताईस में से आपको पांच माइनस करने हैं, आपके पास आएगा ट्वेंटी टू। इसी तरह फोर का क्यूब करेंगे चौंसठ, चौंसठ में से सेवन माइनस करेंगे तो आपके पास आएगा फिफ्टी सेवन, और फाइव का क्यूब करेंगे उसमें से नाइन माइनस करेंगे, फाइव का क्यूब एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस में नौ माइनस करेंगे तो एक सौ सोलह निकल कर आएगा आपका आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, question number seven आपके सामने ये रहा, रिवर्स सीरीज का क्वेश्चन है। जल्दी से आप लोगों ने बताना है कि चार ऑप्शन में से कौन सा इसका सही है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और जल्दी से <clears throat> वीडियो को लाइक कर दो। चलिए देखते हैं क्वेश्चन में हुआ क्या। देखिए यहां पर उन्नीस हजार दो सौ है, यहां पर एक हजार नौ सौ बीस है। यहां क्या हो रहा है सीरीज में आपका दस से डिवाइड कर रहा है, ये दस से डिवाइड कर दिया, ठीक है। सेम लॉजिक आगे लगाओ, यहां इसने एट से डिवाइड किया, पहले इसने दस से डिवाइड किया फिर इसने एट से डिवाइड किया। आगे चेक करोगे तो आपका आएगा कि सिक्स से डिवाइड हो रहा है क्वेश्चन ये।
इसी तरह आगे अगले स्टेप में ये फोर से डिवाइड कर रहा है और आगे ये टू से डिवाइड करेगा। पहले इसने टेन से डिवाइड किया, फिर एट से, फिर सिक्स से, फोर से और लास्ट में टू से डिवाइड होगा तो रिजल्ट आपके पास आएगा निकलकर फाइव। यानी कि option number C, option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, question number eight. सभी ने वीडियो पॉज करके इसका आंसर बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है इलेवन, सेकंड ऑप्शन है thirteen, third option fifteen and last option आपके पास है नाइन। लास्ट ऑप्शन आपके पास है नाइन। चलिए देखते हैं <clears throat> इसका सही आंसर क्या आएगा। देखिए फर्स्ट टू डिजिट को प्लस करेंगे तो आपके पास निकल कर आएगा थ्री। उसी तरह सेकंड और थर्ड डिजिट को प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा फाइव। सेम आगे करना है आपको, थ्री और फाइव दोनों को प्लस करेंगे तो आपके पास निकल कर आएगा एट एंड फाइव प्लस एट करेंगे तो आपका रिजल्ट आएगा थर्टीन। यानी कि option number B, option number B इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, question number eight. Question number eight आपके सामने ये रहा, sorry question number nine, question number nine आपके सामने ये रहा। सभी को बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को क्या <clears throat> कैसे करेंगे और क्या इसका सही लॉजिक रहेगा। चलिए देखते हैं। अगर यहां पर एक हजार आठ सौ नब्बे को एक से ही मैं डिवाइड कर दूं, एक से ही डिवाइड कर दूं तो आपके पास रिजल्ट निकल कर आएगा वन एट नाइन जीरो। अगले स्टेप में अगर मैं इसको थ्री से डिवाइड करूं तो आपके पास आएगा सिक्स नाइन सिक्स थ्री जीरो, और जब मैं इसको सिक्स थ्री जीरो को डिवाइड करूंगा फाइव के साथ, ठीक है, फाइव के साथ डिवाइड करूंगा तो आपके पास आएगा वन टू सिक्स। सेम आगे करना है आपने, सेम लॉजिक आगे अप्लाई करना है। जब एटीन से वन टू सिक्स को डिवाइड करूंगा तो आएगा सेवन। सेम आगे लगाना है लॉजिक आपने, एटीन को डिवाइड कर देना नाइन के साथ, क्योंकि यहां जो डिवाइड कर रहे हैं हम वन थ्री फाइव सेवन नाइन, ये कौन से नंबर है आपके सारे के सारे, ये सारे के सारे आपके ऑड नंबर है, ठीक है, ऑड नंबर से यहां पर डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है, ये सारे के सारे आपके ऑड नंबर हैं। जब एटीन को नाइन से डिवाइड करेंगे तो आपका रिजल्ट आएगा निकलकर टू, यानी कि option number C, option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा।
चलिए next question, question number 10। Question number 10 आपके सामने ये रहा। सीरीज है आपकी 4 2 8 16 1 2 8। आपको क्वेश्चन मार्क की जगह बताना है क्या आएगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है 562, सेकंड ऑप्शन है 1018, थर्ड ऑप्शन है 2024 एंड लास्ट ऑप्शन है 2048। तो जल्दी से सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना है इसका सही आंसर क्या आएगा। चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या आएगा। देखिए फर्स्ट टू डिजिट की मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो थर्ड नंबर आ रहा है आपका, ठीक है। फोर टू ज़ा एट कर दिए। सेकंड और थर्ड डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा फोर्थ डिजिट, मतलब पिछले दो डिजिट या नंबर की मल्टीप्लाई करने पर हमें अगला नंबर या डिजिट मिल रहा है, ठीक है। सेम लॉजिक आपको आगे लगाना है। एट इंटू सिक्सटीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा 128। इसी तरह सिक्सटीन इंटू वन टू एट को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास निकल कर आएगा 2048, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका डी, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए next question, question number 11। Question number 11 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन दिया है कि 2 8 18 32 50 72, क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, जल्दी से आप लोगों को बताना है कि इसका सही आंसर क्या रहेगा। जल्दी से सभी लोगों ने ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि इसका सही आंसर क्या रहेगा। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को करने का सही लॉजिक क्या रहेगा। देखिए गैप पर तो क्वेश्चन बन नहीं रहा है ये, क्योंकि 2 और 8 के बीच का गैप है 6 का। उसी तरह आगे गैप चेक करेंगे 10 का है, देन उसके बाद 14 का है, ठीक है। देख लेते हैं गैप पर पहले, ये गैप आपका है 6 का, 6 प्लस हो रहे हैं यहाँ पर। ये गैप चेक करोगे आप तो ये गैप आपका है 10 का, ये गैप आपका है 10 का। ये गैप देखोगे तो ये गैप है आपका 14 का, ठीक है। पहले 6 का, फिर 10 का, फिर 14 का। ये गैप देखोगे आप 18 का है, ठीक है। ये गैप चेक करोगे आपका 22 का गैप है। अब यहाँ पर एक चीज दिख रही है कि यहाँ जो गैप है वो 4 का है, ये गैप आपका 4 का है, ये गैप भी आपका 4 का है, ये भी 4 का है। डबल सीरीज आ गया क्वेश्चन में, ये डबल सीरीज पर डिपेंड कर रहा है क्वेश्चन ये। अगला देखेंगे तो यहाँ भी आपका फोर यानी कि ट्वेंटी सिक्स। जब आपके सेवेंटी टू में ट्वेंटी सिक्स प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा एटी एट, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर जो होना चाहिए था वो एटी एट होना चाहिए था, ठीक है। एटी एट इस क्वेश्चन का सही आंसर। <clears throat> चलिए देख लेते हैं यहाँ पर, यहाँ पर नाइन आएगा, सॉरी नाइनटी एट, नाइनटी एट इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है, यानी कि six, option number D, option number D इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। गैप पर था ये, डबल सीरीज का क्वेश्चन था ये, ठीक है। चलिए next question, question number twelve, question number twelve आपके सामने ये रहा। जल्दी से सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा। जल्दी से ट्राई करके बताना है कि इसका सही आंसर क्या रहेगा। <clears throat> चलिए देखते हैं। सीरीज आपके सामने seven, twenty one, thirty five, forty nine, sixty three and question mark. अगर इस सेवन को हम लिख दें सेवन इंटू वन तो कोई आपत्ति नहीं है, ठीक है। उसी तरह इसको हम लिख दें सेवन इंटू थ्री, चल पड़ेगा। इसको हम लिखेंगे सेवन इंटू फाइव, इसको लिख सकते हैं सेवन इंटू सेवन, इसको लिख लेंगे सेवन इंटू नाइन। तो यहाँ पर सेवन अगर आप चेक करोगे सभी में कॉमन आ रहा है, और यहाँ देखोगे वन के बाद थ्री है, फिर फाइव है, फिर सेवन है, फिर नाइन है, मतलब ये आपके सारे के सारे ऑड नंबर है, ठीक है। तो नेक्स्ट ऑड नंबर आप सेवन तो कॉमन रहेगा, नेक्स्ट ऑड नंबर आएगा आपका इलेवन, तो इसका सही आंसर जो है वो सेवेंटी सेवन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए next question, question number thirteen आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने ये रहा। तो सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना है कि गिवन चार ऑप्शन में से कौन सा एक ऐसा ऑप्शन है जो इसका सही है। चलिए चेक करते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा। सीरीज है आपके सामने thirty seven, forty seven, fifty eight, question mark, seventy nine and ninety five. आपको बताना है क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। चलिए देखते हैं। देखिए थर्टी सेवन से फोर्टी सेवन तक जाना है आपको, थर्टी सेवन प्लस इसके ही डिजिट को प्लस करना है, सेवन और थ्री को प्लस किया तो आपके पास आ गया टेन। तो इसी तरह आगे आपने चलना है, जब ये इनको प्लस करेंगे तो फोर्टी सेवन ही आएगा आपके पास, ठीक है। इसी तरह फोर्टी सेवन और डिजिट का सम कितना बन रहा है, ये डिजिट का सम बन रहा है आपका इलेवन, प्लस करेंगे तो आपके पास निकल कर आएगा 58। सेम लॉजिक आपने आगे लगाना है, 58 और डिजिट का सम बन रहा है इसका 13, डिजिट का सम बन रहा है 13। जब इसको प्लस करेंगे तो आपके पास रिजल्ट निकल कर आएगा 71, यानी कि क्वेश्चन मार्क की जगह आएगा 71। सीरीज को आपने आगे भी चेक कर लेना है, 71 और इसके डिजिट का सम कितना आएगा, डिजिट का सम आएगा आपके पास 8, तो आपका अगला जो बन रहा है वो 79 ही बन रहा है। इट मीन्स इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है आपका 71, यानी कि option number A, option number A इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही रहेगा। चलिए next question, question number 14। Question number 14 आपके सामने ये रहा। सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है कि इसका सही आंसर क्या आएगा। सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना है इसका सही आंसर क्या आएगा। चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या आएगा और क्या लॉजिक रहेगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। चलिए देखते हैं। सीरीज आपके पास है 98, 72, 14 एंड क्वेश्चन मार्क। देखिए अगर 9 और 8, 98 के दोनों डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास आएगा 72। 72 के दोनों डिजिट को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास आएगा 14, और 14 के दोनों डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास रिजल्ट निकल कर आएगा 4, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका फोर, सॉरी ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल बिल्कुल सही हो जाएगा आपका। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 आपका ये रहा। सीरीज आपके सामने गिवन है, आपको बताना है कि चार ऑप्शन में से कौन सा एक ऐसा ऑप्शन है जो इसका सही है। ये रही आपकी सीरीज 69, 55, 26, 13 एंड क्वेश्चन मार्क। चलिए देखते हैं। सेम क्वेश्चन है पिछले क्वेश्चन की तरह ही, सभी लोगों ने ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसका कौन सा ऑप्शन सही है। चलिए देखते हैं। जब 6 9 दोनों डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे देन प्लस वन कर देंगे तो आपके पास आएगा 55। उसी तरह 55 के दोनों डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे 25 आएगा, 25 में एक प्लस करेंगे तो 26 आएगा। 26 के दोनों डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे तो 12 आएगा, 12 में 1 प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा 13। 13 के दोनों डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे 3 आएगा एंड प्लस 1 करेंगे तो रिजल्ट निकल कर आएगा 4, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका डी, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 आपके सामने ये रहा। जल्दी से बताना है, सभी लोगों ने ट्राई करना है क्वेश्चन को, वीडियो को पॉज करके और बताना है कि चार ऑप्शन में से कौन सा एक ऐसा ऑप्शन सही है।
चलिए देखते हैं कि इसका सही आंसर क्या आएगा। सीरीज आपके सामने है ten, twenty six, fifty, eighty two, one two two and question mark. चलिए देखते हैं कि सीरीज में क्या हो रहा है। चलिए गैप देखते हैं सबसे पहले। टेन और ट्वेंटी सिक्स का गैप आपका सिक्सटीन का है, सिक्सटीन प्लस हो रहे हैं इसमें। ट्वेंटी सिक्स फिफ्टी बीच का गैप है आपका चौबीस का। उसी तरह यहाँ गैप आपका थर्टी टू का आएगा और ये गैप आपका आएगा फोर्टी का। अगर यहाँ गैप यहाँ चेक करोगे तो आपका प्लस एट प्लस एट का गैप है, प्लस एट प्लस एट का गैप है। जब फोर्टी में प्लस एट करेंगे तो फोर्टी एट आएगा। अब आपको करना क्या है, एक सौ बाईस में ये फोर्टी एट प्लस कर देने हैं, तो रिजल्ट आपका निकल कर आएगा वन सेवेंटी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपके सामने ही रहा। सीरीज आपके सामने गिवन है, आप लोगों ने बताना है कि इसका सही आंसर क्या आएगा। सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना है इसका सही आंसर क्या आएगा। चलिए देखते हैं। Four thirty two two eight eight question mark, ये सीरीज है आपके सामने है। चलिए देखते हैं कि इसका सही आंसर क्या आएगा। देखिए फोर को एट से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी टू आएगा आपके पास। फोर को एट से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो थर्टी टू निकल कर आ रहा है। थर्टी टू को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन टू जा एटीन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, वन प्लस करेंगे ट्वेंटी एट आएगा। ठीक है, इसी तरह अगर आगे हम दस से मल्टीप्लाई कर दें तो आपके पास आएगा two double eight zero, two double eight zero. और जब टू डबल एट जीरो को हम ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके सामने आएगा thirty one thousand six hundred and eighty, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए next question, question number eighteen. Question number eighteen आपके सामने ये रहा। सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है इसका सही आंसर क्या है। वीडियो को एक सेकंड के लिए पॉज कर लिया करो, फिर सभी लोग ट्राई किया करो।
चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, क्या लॉजिक रहेगा और क्या इसका आंसर आएगा गिवन चार ऑप्शन में से। सीरीज आपके सामने है six nine eighteen forty five one two six three sixty nine question mark. चलिए देखते हैं। यहाँ गैप अगर देखोगे आप, थ्री का गैप है, ये गैप आपका नाइन का है, ये गैप आपका ट्वेंटी सेवन का होगा, ट्वेंटी सेवन का गैप है ये। इस गैप को चेक करेंगे तो आपके पास आएगा वन एट, एट्टी वन का गैप है ये। ये गैप आपका टू फोर्टी थ्री का है, ठीक है। नेक्स्ट आपसे पूछ रहा है क्या आएगा, आपसे पूछ रहा है आगे क्या आएगा। चलिए देखते हैं। देखिए थ्री को हम लिख सकते हैं ना थ्री ही, नाइन को हम लिख लेंगे थ्री का स्क्वायर, उसी तरह सत्ताईस को हम लिख लेंगे तीन का क्यूब, यहाँ के थ्री की पावर वन लिख लो बेटर रहेगा, ठीक है। एट्टी वन को हम लिख सकते हैं थ्री की पावर फोर और टू फोर्टी थ्री को हम लिख सकते हैं यहाँ पर थ्री की पावर फाइव। तो नेक्स्ट आपके पास आएगा थ्री की पावर सिक्स, नेक्स्ट आपके पास निकल कर आएगा थ्री की पावर सिक्स, और थ्री की पावर सिक्स करेंगे तो आपके पास आएगा टू फोर्टी थ्री को आप मल्टीप्लाई कर लीजिए थ्री के साथ, थ्री थ्री ज़ा नाइन आएंगे, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री टू ज़ा सिक्स और एक सेवन, ये आएगा। थ्री सिक्सटी नाइन में आपने इसको प्लस कर देना है, ठीक है। इलेवन नाइन एट, यहाँ पर आपका चेक कर लेते हैं एक बार दोबारा, यहाँ पर टेन आएगा, ठीक है, टेन आएगा, यानी कि आपका option number C, option number C इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपके सामने ये रहा। सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना कि इसका सही आंसर क्या है। सीरीज आपके सामने थी ten, sixteen, twenty two, forty six and question mark. चलिए देखते हैं series. Into two and plus two करेंगे, फोर टू जा एट, टू प्लस करेंगे टेन आएगा। टेन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी आएगा, ट्वेंटी में टू प्लस करेंगे तो ट्वेंटी टू आ जाएगा। सेम लॉजिक आपने आगे लगाना है। ट्वेंटी टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी फोर और उसको टू से मल्टीप्लाई सॉरी टू प्लस करेंगे तो फोर्टी सिक्स आएगा। फोर्टी सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन्टी टू और नाइन्टी टू में टू प्लस करेंगे तो रिजल्ट आपके पास आएगा नाइन्टी फोर। नाइन्टी फोर इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी।
चलिए आज के सेशन का last question, question number twenty. Question number twenty आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में सीरीज आपको दी है thirty seven, twenty nine, question mark, nineteen and seventeen. आपको बताना है क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। तो सभी लोगों ने वीडियो को एक बार पॉज करके इसका आंसर करना है जल्दी से कि इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं। देखिए थर्टी सेवन और ट्वेंटी नाइन के गैप बीच का गैप है माइनस एट का, ये गैप आपको पता नहीं है अभी, और नाइनटीन और सेवनटीन में से माइनस टू तो सेवनटीन आ रहे हैं, ठीक है। तो ये जो सीरीज है यहाँ पर आपका माइनस सिक्स और माइनस फोर का गैप हो सकता है। फिर आपकी सीरीज फॉलो कर जाएगी एट फिर सिक्स फोर एंड टू करके। जब ट्वेंटी नाइन में से सिक्स माइनस करेंगे तो आपके पास आएगा ट्वेंटी थ्री, और ट्वेंटी थ्री में से फोर माइनस करेंगे तो नाइनटीन आएगा, नाइनटीन में से टू माइनस करेंगे तो सेवनटीन आएगा। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर जो आएगा वो आएगा ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। तो आज के सेशन में आपके लिए मैं इतने ही क्वेश्चन लेके आया था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।